मचली जल की रानी है और बड़ी विचितर इसके घपागप की कहानी है स्वाखत आपका हमारे वक्षोधी वाला गयान एपिसोड 43 में और आज हम इस वीडियो में पानी में रहने वाली मचली रानी संभो कैसे करती है इसके बारे में जाने है मेरा नाम है मिमीत और आप दिख रहे हैं टिक मिट टी सी तो टाइम की वक्षोधी ना पेलते हुए सुरू करते है इस दुनिया में लगवागट 25,500 तरकी मचलिया पाई जाती है जिने अलग-अलग देसों में तक्रीमन 2,18,000 बिन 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 नामों से जाना जाता है और जितना ही बिन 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 नामों से इने जाना जाता है उतने ही बिन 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 तरीकों से ये गवागब करती है मचलियों की कुछ प्रजाती तो इंसानों की तरह ही 62 करती है और अपने सरीर के अंदर ही बच्चों को पालती है जैसे सार्क और कई मचलिया लेकिन ज्यादातर मचलियों के गबागब करने का तरीका बहुत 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 ही ज्यादा विच्चित रहे हैं इन मचलियों में नर मचली के पास टेस्टेस यानी विरिकोस और मादा मचली के पास अंड़कोस होता है और जब इनका मेडिंग सीजन सुरू होता है तो नर मचली मादा मचली का पीछा करता है और अपने मेन पार्ट को मादा के प्राइवेट पार्ट से रगणने लगता है और थोड़ी देर बाद जब मादा पूरी तरह उतावली होकर ठक जाती है तो अंडे देने लगती है जिस पर हमारा मचला यानि नर मचली अपने स्पॉर्म्स को पिखेर देता है और इस तरह से इनका संभोग पूरा हो जाता है पानी के अंदर की दुनिया बहुत ज़्यादा अनुखी है और मचलीयों के काम करेड़ा करने का तरीका तो उससे भी ज़्यादा अनुखा है मचलीयों की कई प्रजाती के पास तो नर और मादा दोनों के जन्नांग होते है यानि उन्हें किसी स्पेस्विक नर के साथ गपागब करने की जरूरत ही नहीं पड़ती वो अपने आवी बच्चे पैदा कर लेती है मचलीयों में एक प्रजाती तो ऐसी भी होती है जो साथी नव मिलने पर अपनी जान दे देता है और जब उसे साथी मिल जाती है तो उसके गलफ़ल और पेट को काट देता है ताकि वो उसे छोड़कर भाग न सके इस मचली का नाम लोफियस अमेरी केनस है मचलीयों की दुनिया यतनी विशाले की सिर्फ इनकी सेक्स लाइप पर ही कई महीनों की वीडियो पनाई जा सकती है अब आप में से बहुत सारे लोग अपने घर में फिश टैंक रखते होंगे और फिश टैंक की सबसर पॉपुलर मचली है गोल्ड फिश तो अगर आपके फिश टैंक में रखे गोल्ड फिश के गिल्स पर वाइट स्पोर्ट से यानि सफे दब्बे दिखने लगे और मादा गोल्ड फिश पहले से ज्यादा मोटी और गोल्ड लगने लगे तो समझ जाना वो घपा घप के लिए तयार हो जुकी है आज की इस वीडियो में से इतना ही वीडियो पसंद आई हो तो लाइक बटन को घपा घप दे दो और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब बटन से 162 करके बगल वाली गंटी ओल पर सेट कर लो और ये बिल्कुल फ्री है तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक इस चैन पड़ा है जाओ जाके मज़े करो